नए साल के पहले ही दिन से कोविड संक्रमितों की संख्या बढ़ रही है। मंगलवार को 423 नए पॉजिटिव मिले और 11 की मौत हो गई, जबकि दो सौ चौरानवे स्वस्थ हुए। अब तक कुल एक लाख सत्रह हजार छह सौ पैंतालीस स्वस्थ हो चुके हैं। रिकवरी रेट तिरानवे दशमलव पचपन फीसदी पर हो गया है। कुल संक्रमितों की संख्या एक लाख पच्चीस हजार सात सौ पचपन हो चुकी है और कुल मृतक तीन हजार नौ सौ छिहत्तर है। कोविड के नए रूप को लेकर प्रशासन के साथ आमजन में बेचैनी बढ़ गई है। वहीं कोविड के मरीज भी बढ़ने लगे हैं। इससे चिंता बढ़ने लगी है। आज मिले संक्रमितों में शहर के तीन सौ चौरासी, ग्रामीण के सैंतीस, जिले के बाहर के दो है। मृतकों में शहर के छह, ग्रामीण के तीन और जिले के बाहर के दो है। पिछले 24 घंटे में चार हजार छह सौ तिरानवे नमूने जांचे गए। इसमें शहर के चार हजार एक सौ उनतालीस और ग्रामीण के पाँच सौ चौपन का समावेश है। वर्तमान में चार हजार एक सौ चौंतीस सक्रिय मरीज है। इसमें से एक हजार तीन सौ पचास विभिन्न अस्पतालों में भर्ती है, जबकि दो हजार सात सौ चौरासी होम आइसोलेशन में है। निजी लैब में पिछले 24 घंटे में एक सौ इक्यावन, एंटीजन टेस्ट में उनतीस, एम्स की लैब में 10, मेडिकल की लैब में बयानवे, मेयो की लैब में तिरालीस, महफूज की लैब में 30, निरी की लैब में छियालीस, nagpur विश्वविद्यालय की लैब में 12 नमूने पॉजिटिव आए। मार्च से लेकर अब तक कुल नौ लाख पचपन हजार दस नमूने जांचे गए। इसमें से इकसठ फीसदी नमूने का आरटीपीसीआर टेस्ट किया गया। पाँच लाख नवासी हजार एक सौ सात नमूने का आरटीपीसीआर और तीन लाख छप्पन हजार नौ सौ तीन नमूने का एंटीजन टेस्ट किया गया। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पान से BCN news nagpur.